नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पश्चिम बंगाल में 8 जुलाई को होने वाले पंचायत चुनाव से पहले लगातार हिंसा की घटनाएँ सामने आ रही है। बुधवार को साउथ 24 परगना जिले के कैनिंग में कैंडिडेट्स के नॉमिनेशन के दौरान सत्ताधारी tmc के दो गुटों में हिंसक झड़प हो गई। दोनों गुटों ने एक दूसरे पर बम से हमला किया। ब्लॉक अध्यक्ष सेबल लाहिड़ी के नेतृत्व में tmc कार्यकर्ताओं ने कैनिंग बस स्टैंड के पास सड़क जाम कर दिया। उनका आरोप है कि तृणमूल कांग्रेस के दूसरे गुट ने उन्हें तब रोका जब वे कैनिंग में बीडीओ ऑफिस में नॉमिनेशन फाइल करने जा रहे थे। वहीं दूसरा गुट tmc विधायक परेश राम का करीबी माना जाता है। इधर बांकुड़ा जिले में पुलिस ने चेकिंग के दौरान एक कार से बैग बरामद किया, जिसमें एक दर्जन बम भरे हुए थे। पुलिस ने कार जब्त कर 8 लोगों को गिरफ्तार किया। पंचायत चुनाव के नॉमिनेशन में अभी 2 दिन ही बचे हैं। मंगलवार को कोलकाता हाई कोर्ट में भी नॉमिनेशन की तारीख बढ़ाने को लेकर सुनवाई हुई थी। कोर्ट ने कहा था कि नॉमिनेशन की तारीख बढ़ाने पर राज्य चुनाव आयोग फैसला करे। कोर्ट ने राज्य में हिंसा की घटनाओं को देखते हुए संवेदनशील जिलों में सेंट्रल फोर्स तैनात करने का निर्देश दिया है। इससे पहले 13 जून को इंडियन सेकुलर फ्रंट और तृणमूल कांग्रेस के समर्थकों के बीच झड़प हो गई थी। साउथ 24 परगना जिले के भांगर से आईएसएफ के विधायक नौशाद सिद्दीकी ने कहा कि जब हमारी पार्टी के कार्यकर्ता नामांकन दाखिल करने गए तो उन्हें tmc के गुंडों ने पीटा। यही स्थिति बनी रही तो निष्पक्ष पंचायत चुनाव नहीं हो पाएँगे। लोग डर के मारे घर से बाहर नहीं निकलेंगे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।